Hello guys and welcome to my YouTube channel Technical Uttar Pradesh. इस वीडियो में दोस्तों आपको बताने वाले हैं कि आप अपने poco m6 5g के फ़ोन में होम स्क्रीन wallpaper या lock screen wallpaper change करना है या जो automatic change lock screen wallpaper की setting ऑन ऑफ करना है तो आप लोग कैसे करोगे। सबसे पहले फ़ोन के setting में आओ। फ़ोन के setting में आने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा आपको। यहाँ पे wallpaper नाम से एक ऑप्शन मिल जाता है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे तमाम प्रकार के आपको wallpaper मिलते हैं। आप कोई भी wallpaper डाउनलोड क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो। जो भी अप्लाई करना उस पर क्लिक करेंगे, नीचे अप्लाई पर क्लिक करेंगे, set as lock screen, set as home screen या दोनों पे सेट करना है, सेट बोर्ड पर क्लिक कर देंगे। तो जहाँ भी सेट करना है इसको सेट कर सकते हैं। इसके बाद चलिए हम जान लेते हैं lock screen wallpaper की setting ऑन ऑफ कैसे करेंगे जो automatic चेंज होता है। तो उसके लिए हम अपने फ़ोन को लॉक कर देंगे। लॉक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस है। लेफ्ट साइड सबसे नीचे कॉर्नर में देखेंगे एक फ्लावर बना हुआ, फ्लावर का आइकॉन, इसको आप राइट साइड स्लाइड करिए। आप जैसे ही इसको जो है राइट साइड इस तरीके से स्लाइड करते हो तो आपकी स्क्रीन पे कुछ ऐसा इंटरफेस मिल जाएगा। लेफ्ट साइड में एक बड़ा सा कस्टमाइज नाम से ऑप्शन मिलता है, कस्टमाइज के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। सबसे नीचे setting का ऑप्शन मिल जाएगा, setting के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे ये आपसे स्क्रीन लॉक का जो भी पासवर्ड है पासवर्ड मांगेगा, पासवर्ड इंटर कर दीजिए। इसके बाद सबसे ऊपर टर्न ऑन का ऑप्शन है, इसको बंद कर देंगे तो आपका wallpaper जो lock screen का है ये automatic चेंज नहीं होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको ऑन कर देंगे तो आपका wallpaper automatic चेंज होगा।